बिधा था जब इस प्रकार का हंस का सब विवेक देते हैं तब दोशों को छोड़ कर मन गुणों में अनुरत होता है काल सुभाब और करम की प्रवलता से भले लोग साधू भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोशों को मिटा कर निर्मल यश देते हैं वैसे ही दुस्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं परंतू उनका कभी भंगना होने वाला मलिन सुभाब नहीं मिटता जो वेश धारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा सादू का शा वेश बनाई देखकर वेश के परताप से जगत पूचता है परंतू एक ना एक दिन वे चौड़े आही जाते हैं अन्त तक उनका कपट नहीं निबता जैसे कालने मी रावन और राहू का हाल हुआ बुरा वेश बना लेने पर भी सादू का सम्मान ही होता है जैसे जगत में जामबान और हनुमान जी का हुआ बुरे संग से हानी और अच्छे संग से लाव होता है यह बात लोक और वेद में हैं और सभी लोग इसको जानते हैं पवन के संग से धूल आकाश पर चड़ जाती है और वही नीच नीचे की और बहने वाले जल के संग से कीछड में मिल जाती है सादू के घर के तोता मैना राम राम सुमरते हैं और असादू के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं कुसंग के कारण धुआ कालिक कैलाता है और वही धुआ सुसंग से सुन्दर स्याही होकर पुरान लिखने के काम में आता है और वही दुआ जल, अगनी और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला वन जाता है ग्रह, औसली, जल, वाईयू और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पधार्थ हो जाते हैं चतुर अवं विचाशेल पुरुशी इस बात को जान पाते हैं महीने के दोनों पखवाडों में उजियाला और अंधिरा समान ही रहता है परन्तु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है एक का नाम शुकल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया एक को चंद्रमा बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझ कर जगत ने एक को सोयश और दूसरे को अपयश दे दिया जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सब को राम में जान कर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाँ जोड़ कर बंदना करता हूँ देवता, देत्य, मनुष्य नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर, किनर और निशाचर सब को मैं प्रणाम करता हूँ अब सब मुझ पर कृपा कीजिए सियावर राम चंदर जी कीजे